सासूर देवर और देवरानी मुझे और मेरे बच्चों को धमकी देते हैं मारते हैं मेरे प्रॉपर्टी को जब्रन चीनना चाहते हैं अगर मुझे नयाय नहीं मिला तो बच्चों के साथ पुलिस थाने में जाकर आत्म दाह करूंगी अंबरनाथ पुलिस थाने के अंत्रगरत मुरावली गाउं की शुभांगी सुरोष से के पती रविंदर सुरोष से इनका 2013 में दिल का दोरा पढ़ने से मौत हुई थी शुभांगी वड़ा पाव गौडी लगाकर अपने बच्चों के साथ अपना जीवन गुजार कर रही है मंदिर बनाने के लिए एक जमीन है जो शुभांगी के हिस्से में है उसे जमीन को लेकर ससुर देवर और देवरानी शुभांगी और उसके बच्चों को मानसिक टॉर्चर करके उनको मारते हैं गंदी गंदी गालिया देते हैं धमकी देते हैं उन लोगों ने अपने हिस्से की जमीन बेच डाली और मेरे हिस्से की जमीन जबरन छीन रहे हैं मैं मेरे बच्चों को लेकर कहा जाऊंगी धमकी देते हैं मारते हैं सब मिलकर मुझे मालसिक तनाव दे रहे हैं। रात में आ कर घर में हंगामा करते हैं हम और हमारे बच्चे डरे हुए हैं इस बारे में अंबर नाथ पुलिस थाने में जाकर शिकायद दर्ज कराई। लेकिन पुलिस ने न केवल एंसी ही किया बवकि पुलिस महां हमें गुम्राह कर रही है उस घर्टना के बाद भी मुझे कोई न्याए नहीं मिल रहा अगर मुझे न्याए नहीं मिला तो बच्चों के साथ पुलिस थान में जाकर आत्म दाह करूंगी कि आपका नाम? मेरा नाम आदिती जुरोशे क्या करना जाएगी जो आपके मम्मी को तकलीप देते हैं और आपको भी परिशानी करते हैं इतने दिन हो गए वो ऐसी आके कर रहे हम हमेशा जाते हैं को नहीं हो आपके? वो मेरे दादा और चाचा चाची आके हम लोग को धंकात अपसी लोग मरते हैं किसलिकर दल दल कुछ करते हैं उनको सब प्रॉपٹी कर चखिए हो मोलते कि तुम तुमारे बचको कैसे पढ़ा कि पदा है पड़ा हूं हमारे जिम्यदारी नहीं है वो सारी पर्वंस हमें देदी है मुसर ब्तल करते हैं आके मम्मी क्या करते है कि हमार क्या कहना चाहें पोन मिस अगर बनुचे नहीं है। काम करके तैसे मेरे दो बच्चों को समार रूए अगर मुझे नहीं मिला तो मैं कुछ नहीं करूँगी जाके सिरह वहाँ पर आत्मधन करूगे अकेल ही इजा तो नहीं रोखूँगी का अकम करूगी बोल स्टेशन में